Welcome to my YouTube channel. तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे Garrison Cadet College Kohat की। एडमिशन ओपन हो चुकी है फॉर एट क्लास एंट्री 2024 की। तो इस में हम बात करेंगे फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल एप्लीकेशन की, इसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, उसके बाद एंट्री टेस्ट की। आ, तो एप्लीकेशन की अगर हम बात करें online application to be submitted at G C C K dot E D U dot P K इस वेबसाइट पे आप online apply कर सकते हैं। उसके बाद 10 अक्टूबर 2023 तक आप पैंतीस सौ रुपये पैंतीस सौ फ़ीस जमा करनी है नॉट जो नॉन रिफंडेबल है। उसके बाद इकतीस अक्टूबर 2023 तक पाँच हज़ार आपने जमा कराने हैं। और उसके बाद आपने इसमें इस तरह ईमेल यूज़ करनी है जो आप यूज़ करते हो, क्योंकि कैडेट की तरफ से तमाम इंफॉर्मेशन आपको उस ईमेल पे वो सेंड करेंगे। ओवरसीज़ के लिए स्पेशल सीट अवेलेबल है। Hard copy will not be accepted, यानी आप सिर्फ online apply कर सकते हो, हार्ड कॉपी उधर नहीं भेज सकते। एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो एज इकतीस मार्च दो हज़ार दो हज़ार चौबीस तक एज होनी चाहिए, बारह से चौदह ईयर तक। हाफिज़ कुरान के लिए सिक्स मंथ रिलैक्सेशन है और जो कैंडिडेट्स है वो सेवन या एट क्लास में पढ़ रहा हो या इसके इक्वल। एंट्री टेस्ट की अगर हम बात करें तो रिटन टेस्ट, पेपर पैटर्न और सिलेबस ये G C C K dot E D U dot P K website पे अवेलेबल है। और टेस्ट जो उन्होंने कंडक्ट करना है वो संडे के दिन होगा, यानी 19 नवंबर 2023 को। Candidate must report to allotted exam centre at eight A M, यानी आठ बजे को कैंडिडेट्स ने अपने सेंटर में पहुंचना है। एग्ज़ाम सेंटर की अगर हम बात करें तो इसमें कोहाट है, मर्दान है, दीर है, एबटाबाद है, बन्नू, डी खान, सियालकोट, मुल्तान, लाहौर, रावलपिंडी, डी जी खान, सरगोधा, कराची, सकर, क्वेटा, गिलगित। तो इस आ, में ये सारा क्राइटेरिया है। अभी हमने online apply इसकी किस तरह करनी है तो चलते हैं online apply की तरफ और हमने सारा प्रोसीजर इस वीडियो में सीखना है। तो online apply करने के लिए आपने फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल क्रोम में जाना है और क्रोम में आपने लिखना है जी सी सी के, यानी Garrison Cadet College Kohat पर आपने क्लिक करना है। आ, और इधर जो फर्स्ट वेबसाइट है आपने उस पर क्लिक करना है जी सी सी के, यानी Garrison Cadet College Kohat पर। आ, इसके बाद इसकी मेन पेज जो है वो ओपन हो जाएगी।
तो ये इसकी ओपन मेन पेज ओपन हो चुकी है। तो अगर हम नीचे स्क्रॉल डाउन करें तो इसकी और इन्फॉर्मेशन इन्होंने दी है और इसका लास्ट डेट डेट जो है वो 10 अक्टूबर 2023 है। अभी online apply करने के लिए आपने अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। Online apply करने के बाद इस पर क्लिक करने के बाद फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने इधर रजिस्ट्रेशन करना है। तो रजिस्ट्रेशन के लिए आपने फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल नाम सेलेक्ट का नाम लिखना है, उसके बाद ईमेल एड्रेस, वही ईमेल एड्रेस जो आप यूज़ कर रहे हो, क्योंकि ईमेल एक ईमेल आपको भेजी जाएगी और उधर से आपने एक दफ़ा वेरिफिकेशन करनी है। अगर वेरिफिकेशन नहीं करनी तो इस तरह आपकी अप्लाई नहीं हो सकती। उसके बाद पासवर्ड देना है, उसके बाद कंफर्म पासवर्ड उधर ही लगाना है, यानी जो ऊपर पासवर्ड दे वो नीचे भी देनी है। उसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करके आपके पास एक ईमेल आएगी, उधर से वेरिफिकेशन करेंगे। तो हम पहले से वेरीफाई कर चुके हैं। इसके बाद हमने डायरेक्ट जाना है, ये थ्री डॉट पे क्लिक करना है। इसके बाद लॉगिन पे के ऑप्शन पे हमने क्लिक करना है। आ, तो लॉगिन होने के बाद ये पेज ओपन हो जाएगी। तो इधर आपने ईमेल एड्रेस देना है और उसके बाद वही पासवर्ड आपने लगाना है, फिर आपने लॉगिन करना है। उसके बाद ये पे, पेज ओपन हो जाएगी, आपने फिर थ्री डॉट पे क्लिक करना है तो इधर आ जाएगी एडमिशन फॉर्म, इस पे आपने क्लिक करना है एडमिशन फॉर्म पे। तो ये एडमिशन फॉर्म हमारे पास ओपन हो गई। तो इधर फर्स्ट स्टेप जो है fill out the admission form, इधर स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन देना है, यानी उस क्लास ऐड करना है, उसके बाद टेस्ट सेंटर आपने सेलेक्ट करना है, उसके बाद स्टूडेंट डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद स्टूडेंट नेम, प्रोविंस यानी कौन सा सूबा है आपका, डिस्ट्रिक्ट यानी कौन सा ज़िला है वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद क्वेटा, आप किस क्वेटे पे के बेस पे अप्लाई करना चाहते हो, तो इधर है इधर डिफेंस, पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, आज़ाद कश्मीर, जिस बेस पे आप अप्लाई करना चाहते हो वो आपने इधर सेलेक्ट करना है। उसके बाद करंटली स्टडिंग यानी किस इससे पहले आप किधर पढ़ रहे हो वो आपने इधर सेलेक्ट करना है। उसके बाद स्कूल का name, blood group, student fame B form यानी फॉर्म बी जो है वो आपने इधर ऐड करना है। उसके बाद प्रेजेंट एड्रेस, उसके बाद परमानेंट एड्रेस, रिलीजन आपने लिखना है यानी कौन सा मज़हब है आपके, इस्लाम है कौन सा है। उसके बाद फादर इंफॉर्मेशन जो है फादर की, फादर ऑक्यूपेशन आपने इस पर क्लिक करना है, अगर इसमें कोई ऑप्शन है तो ठीक है, वरना अदर पे क्लिक करना है। उसके बाद father name, father C N I C, father monthly income यानी उसकी तनख्वाह कितनी है, फादर ईमेल इधर ऐड करनी है। इसके अलावा आप उधर किसी भाई के भी ईमेल इधर ऐड कर सकते हो। उसके बाद फादर फाइलर स्टेटस अगर आपका है तो यस करना है, नहीं है तो नो करना है। उसके बाद father number, father WhatsApp number, उसके बाद सेल्फ फिनांस पे अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो यस करना है। उसके बाद फादर स्टेटस, उसके बाद ऑक्यूपेशन ऑफ मदर, तो आपने इसको कोई अगर है तो ठीक है, वरना आपने हाउस हाउस वाइफ लिखनी है।
उसके बाद <clears throat> गार्डियन इंफॉर्मेशन आपने वही सिलेक्ट करना है जो आपके पास मुकम्मल उसकी इंफॉर्मेशन हो, यानी भाई की और मामू की आप सेलेक्ट कर सकते हो। गार्डियन ऑक्यूपेशन, उसके बाद guardian name, guardian C N I C, guardian income उसकी कितनी है, guardian email, guardian filial status आपने इधर से सेलेक्ट करना है, गार्डियन नंबर और गार्डियन व्हाट्सएप नंबर। उसके बाद अदर इंफॉर्मेशन पे अगर हम जाए तो इधर लिखा है how you came to know about G C C K, यानी आपने कहाँ से आपको पता चला कि इसकी अप्लाई ओपन हो चुकी है, तो जहाँ से पता चला आपने उसको सिलेक्ट करना है, न्यूज़पेपर, फेसबुक जो भी हो। उसके बाद गार्डियन, उसके बाद is your father E ex Garrison, यानी आपके वालिद साहब कोहाट कैडेट कॉलेज में है या नहीं, यस या नो करना है। उसके बाद सबमिट एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक चलान मिलेगा, वो आपने प्रिंट करना है, तो वो बैंक में जमा कराना है। उसके बाद क्या करना है, उस चलान से पिक्चर लेना, इधर अपलोड करना है, दस एम बी होना चाहिए। उसके बाद पासपोर्ट साइज़ पिक्चर एक लेनी है अपनी, और वो दस एम बी हो और वो भी इधर आपने अपलोड करना है। उसके बाद जिस तारीख को आपने चलान जमा किया वो आपने इधर लिखना है और बैंक नेम और अमाउंट पेड करना है। उसके बाद फाइनल सबमिशन पे क्लिक करना है। तो सबसे उसके बाद आपने एक दफ़ा मुकम्मल रीड करना है इसको। रीड करने के बाद लिख रीड करें। उसके बाद आपने no change can be done after this, यानी इसके बाद कोई चेंजिंग नहीं होगी इसमें। तो फाइनल सबमिशन पे क्लिक के आपकी मुकम्मल अप्लाई हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ मुकम्मल समझ आ गया होगा, अगर नहीं आए तो काइंडली कमेंट में पूछ सकते हो। तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि इसको फ़ायदा पहुँचे। ओके, अल्लाह हाफिज़।